दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल RAJ TUTORIAL HINDI में। आज की वीडियो में हम HT LINE क्या होता है और LT LINE क्या होता है उसके बारे में देखेंगे और इनके बीच में क्या डिफरेंस है वो देखेंगे। तो दोस्तों ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप इलेक्ट्रिकल से जुड़े हैं तो आपसे पूछा जा सकता है कि HT LINE क्या होता है और LT LINE क्या होता है। तो चलिए आज हम इसी के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले इसके फुल फॉर्म से शुरुआत करते हैं। तो HT LINE का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों वो होता है, HT LINE क्या होता है कि high tension, high tension line, H for high और T for tension, high tension line. और LT क्या होता है दोस्तों, लो टेंशन लाइन। इसका फुल फॉर्म क्या होता है, लो टेंशन लाइन। ये तो हो गया दोस्तों फुल फॉर्म। अब आप सोच रहे होंगे कि ये टेंशन क्या है। टेंशन दोस्तों एक फ्रेंच वर्ड है। ये क्या है दोस्तों, एक फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है इलेक्ट्रिकल में, वो होता है वोल्टेज। फ्रेंच में टेंशन का मतलब होता है कि वोल्टेज, फ्रेंच में इसको टेंशन कहते हैं लेकिन हम इलेक्ट्रिकल में इसको वोल्टेज कहते हैं। तो ये एक फ्रेंच वर्ड है। तो टेंशन का मतलब क्या होता है दोस्तों, वोल्टेज। तो अब क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे लो वोल्टेज लाइन या हाई वोल्टेज लाइन हो जाएगा। अब दोस्तों ये हाई वोल्टेज तो हो गया, लेकिन कितने तक ये हाई वोल्टेज होगा दोस्तों। जो ये हाई वोल्टेज लाइन होता है दोस्तों, ये होता है हमारा इलेवन के वी से ज़्यादा। क्या होता है कि इलेवन के वी से जो एवो होता है मतलब ऊपर होता है, उसको हम हाई वोल्टेज मतलब कि HT LINE कहते हैं। वहीं पे लो टेंशन क्या होता है दोस्तों, अगर हम इंडिया की बात करें तो लो टेंशन लाइन अगर हमारा वोल्टेज वन थाउजेंड वोल्ट से कम है, मतलब कि एक हज़ार वन के वी से कम है, तो उसको हम लो टेंशन लाइन कहते हैं, मतलब LT LINE कहते हैं। अगर हम सिंगल फेज की बात करें दोस्तों, तो सिंगल फेज में हम लेते हैं टू थर्टी वोल्ट। अगर हम थ्री फेज की बात करें तो थ्री फेज में लेते हैं दोस्तों फोर फोर्टी या से ले, मतलब चार सौ पंद्रह से लेके चार सौ चालीस तक हम थ्री फेज में लेते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों वोल्टेज की बात। तो अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, इलेवन के वी से एबो क्या होगा कि हमारा HT LINE होगा। अब इलेवन के वी से ऊपर मतलब कहाँ तक हमारा HT LINE होता है, तो दोस्तों इलेवन के वी और थर्टी थ्री के वी तक हमारा क्या होता है कि HT LINE होता है, HT LINE होता है। अब इसके ऊपर के जैसे सिक्सटी सिक्स के वी आता है, हाँ, वन थर्टी टू के वी, के वी, तो ये क्या हो गया, ये दोस्तों होता है E H T. E H T का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक्स्ट्रा हाई टेंशन। ये होता है दोस्तों एक्स्ट्रा हाई टेंशन, एक्स्ट्रा ये हाई टेंशन। ये होता है दोस्तों एक्स्ट्रा हाई टेंशन। तो आप समझ गए होंगे कि जो हमारा 11 केवी से और 33 केवी के बीच में जो वोल्टेज होता है वो HT LINE में आता है, और उसके ऊपर होगा तो हमारा ई एच टी मतलब एक्स्ट्रा हाई टेंशन होता है दोस्तों। तो ये तो हो गया वोल्टेज की बात। अगर हम इनके बीच में इंसुलेटर की बात करें कि HT LINE में कौन सा इंसुलेटर यूज होता है और LT LINE में कौन सा इंसुलेटर यूज होता है, तो दोस्तों जो HT LINE में इंसुलेटर यूज होते हैं वो तो होते हैं 11 केवी के पिन इंसुलेटर और डिस्क इंसुलेटर। वहीं पर LT LINE में क्या होता है, 1.1 केवी का पिन इंसुलेटर यूज होता है और इसमें सेकल इंसुलेटर यूज होते हैं। तो यहाँ पर पिन इंसुलेटर कैसा होता है दोस्तों, पिन में क्या होता है कि उसमें कुछ खांचे टाइप के बने होते हैं, खांचे टाइप के। तो उसमें क्या होता है, उसमें जो हमारा कंडक्टर जाता है और उसको उसी वायर से क्या करते हैं कि बांध देते हैं कस के। तो ये तो पिन इंसुलेटर हो गया इलेवन के बी के लिए। लेकिन जब डिस्क इंसुलेटर भी यूज होता है तो डिस्क इंसुलेटर क्यों यूज, क्योंकि दोस्तों मान के चलिए कि ये जो खांचे बने हुए हैं तो ये तो स्ट्रेट लाइन हमारा जब सीधे ट्रांसमिट होगा तो जाएगा। अगर मान के चलिए कहीं पर घुमाव पड़ गया तो ये तो जो आप खांचे में लगाए हुए हैं तो उस समय तो ये निकल जाएगा। तो वहाँ पर क्या करते हैं कि हम डिस्क इंसुलेटर का यूज करते हैं HT LINE में। अगर LT LINE में बात करें तो 1.1 का पिन इंसुलेटर यूज होता है, सेम सेम इसी टाइप का होता है, उसमें भी खांचे होते हैं और उसमें क्या करते हैं कंडक्टर को ऐसे करके यहाँ पर बांध दिया जाता है और जाता है। और सेकल इंसुलेटर इसके लिए यूज होता है, कहीं पे अगर ट्रांसमिट लाइन हो रही है वहाँ पर घुमाव है तो वहाँ पर क्या होता है कि सेकल इंसुलेटर का यूज करते हैं हम LT LINE में। तो ये हो गया इंसुलेटर की बात। अब हम आगे बात करते हैं, अगर हम इनके बीच में कंडक्टर की बात करें कि HT LINE में कौन से कंडक्टर यूज होते हैं और LT LINE में कौन से कंडक्टर यूज होते हैं, तो जो हमारा HT LINE के लिए बेस्ट कंडक्टर होता है दोस्तों वो होता है रेबिट कंडक्टर। अब रेबिट कंडक्टर क्या होता है कि HT LINE के लिए बहुत ही सूटेबल होता है, बहुत ही अच्छा होता है। इसकी जो थिकनेस होती है मतलब क्रॉस सेक्शन एरिया जो होता है दोस्तों वो होता है फिफ्टी एम एम स्क्वायर, मतलब पचास स्क्वायर एम एम। और इसकी जो करंट जो करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है, ये ट्रिपल से क्या होता है, करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है, वो होती है दोस्तों लगभग 158 के एम्पियर के लगभग होती है दोस्तों। तो ये रेबिट कंडक्टर जो होता है वो rabbit conductor H T line के लिए यूज किया जाता है। वहीं पर अगर हमारा LT LINE की बात करें तो वहाँ पर जो बेस्ट कंडक्टर होता है वो होता है squirrel conductor. Squirrel conductor L T line के लिए बहुत ही बेस्ट कंडक्टर होता है। इसकी जो क्रॉस सेक्शन एरिया होती है वो होती है बीस स्क्वायर एम एम और इसकी जो ट्रिपल सी होती है, मतलब करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है, वो होती है 90 एम्पियर के लगभग। तो दोस्तों ये जो हमारा HT LINE में ये कंडक्टर रेबिट कंडक्टर यूज किया जाता है और मैक्सिमम तौर पर 90 परसेंट स्क्वायर गेज क्या करते हैं LT LINE के लिए और rabbit conductor HT line के लिए यूज किया जाता है। तो ये तो हो गया दोस्तों HT LINE क्या होता है और LT LINE क्या होता है, आपको मैंने हर स्टेप में बता दिया। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल RAJ TUTORIAL HINDI को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे ही इलेक्ट्रिकल से जुड़े हुए वीडियो लेके आता रहता हूं। और आपका कोई सवाल है या आपको कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं या आपका कोई सुझाव है तो हमारे कमेंट बॉक्स में नीचे जाके कमेंट जरूर करिए। धन्यवाद।